इस वीडियो में हम शुद्ध पदार्थ से परिचित होंगे, जिसे अंग्रेजी में Pure Substances कहते हैं। हमने पहले के वीडियो में मिश्रणों के बारे में सीखा था, जिसमें आपको बताया गया था कि मिश्रण दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों से बने होते हैं। आइए अब हम शुद्ध पदार्थों के बारे में पढ़ते हैं। शुद्ध पदार्थ वह होते हैं जो एक तरह के कण से बने होते हैं अथवा उनके कण एक समान रासायनिक गुण रखते हैं। उदाहरण के लिए अगर हम पानी को देखें तो उसकी रासायनिक संरचना तथा उसके भौतिक और रासायनिक गुण हमेशा एक समान होते हैं। पानी के यह गुण उसकी उत्पत्ति के स्थान पर निर्भर नहीं करते हैं। हम किसी भी स्रोत से पानी ले लें, हमें उसकी संरचना एक सी ही मिलेगी। उसी तरह एक लोहे का टुकड़ा वही सब गुण रखता है जो दूसरा लोहे का टुकड़ा रखता है। एक शुद्ध पदार्थ को हम किसी भौतिक प्रक्रिया से उसके घटक कणों में नहीं तोड़ सकते हैं। उसके लिए हमें रासायनिक विधियों की जरूरत पड़ेगी। शुद्ध पदार्थ की संरचना एक समान होती है, इसीलिए उसके सभी भौतिक और रासायनिक गुण स्पष्ट होते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि एक विलयन के कण भी एक समान रूप में बटे हुए होते हैं और उन्हें भी अलग करने के लिए हमें रासायनिक विधि प्रयोग करनी पड़ती है, तो फिर विलयन और शुद्ध पदार्थ अलग कैसे हुए? आइए देखते हैं। एक विलयन बहुत से शुद्ध पदार्थों के मिश्रण से बना हुआ होता है, जबकि एक शुद्ध पदार्थ में सिर्फ एक ही प्रकार के कण होते हैं। एक विलयन के कण उसी पदार्थ के एक दूसरे विलयन से अलग हो सकते हैं। जैसे कि आप एक नींबू पानी बनाएं और आपका मित्र एक दूसरा नींबू पानी बनाए तो दोनों के स्वाद में फर्क आ सकता है। परंतु एक शुद्ध पदार्थ का गुण हमेशा एक सा और स्पष्ट होता है, चाहे हम दुनिया के किसी भी जगह पर चले जाएं, वह पदार्थ हमेशा एक सा गुण दिखाता है। उदाहरण के लिए पानी। शुद्ध पदार्थ को हम तत्व और यौगिक में विभाजित करते हैं, तो हम इनके बारे में आने वाली वीडियो में और अच्छे से अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।